अगर आप अपने Google account ka password भूल चुके हैं और आप ये जानना चाहते हैं कि Google account ka password kaise pata kare, तो ये वीडियो होने वाली है सिर्फ आपके लिए। तो इस वीडियो को बिना स्किप किए हुए स्टेप बाय स्टेप फॉलो कर ले। तो बिना टाइम वेस्ट किए हुए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर ये वीडियो पसंद आए तो एक लाइक करके सब्सक्राइब ज़रूर करके जाना। तो सबसे पहले हमें अपने फ़ोन के सेटिंग्स में आ जाना है। यहाँ पे आने के बाद हमें स्क्रॉल करके नीचे आ जाना है। यहाँ पे आने के बाद देख सकते हैं यहाँ पे एक ऑप्शन देखने को मिल रहा है गूगल। अगर आपके फ़ोन में ये ऑप्शन नहीं हो तो आपके फ़ोन में एक ऑप्शन ज़रूर होगा अकाउंट करके, तो आपको उस पर क्लिक कर देना है। तो अब हम यहाँ से गूगल पे आ जाएंगे। यहाँ पे आने के बाद हमें कुछ इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिल रहा है। तो देख सकते हैं यहाँ पे हमें एक ऑप्शन मिल रहा है ऑल सर्विस, तो हमें इस पर क्लिक करना है। अब यहाँ पे हमें कुछ इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पे हमें एक ऑप्शन मिल रहा है ऑटो फिल करके, तो आपको इस पर क्लिक कर देना है। यहाँ पे आने के बाद अब हमें कुछ इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिल रहा है। तो देख सकते हैं यहाँ पे हमें एक ऑप्शन मिल रहा है ऑटो फिल विथ गूगल, तो हमें इस पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे हमें कुछ इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिल रहा है। तो देख सकते हैं यहाँ पे अब हमें एक ऑप्शन मिल रहा है गूगल पासवर्ड मैनेजर, तो हमें इस पर क्लिक कर देना है। आपको ये सारे स्टेप अच्छे से फॉलो कर लेना है। तो अब हम गूगल पासवर्ड मैनेजर पे क्लिक करेंगे। अब हमें यहाँ पे देखने को मिल रहा है बहुत सारे अलग-अलग पासवर्ड, यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो अगर आपके फ़ोन में गूगल का पासवर्ड यहाँ पे सेव होगा तो इस तरीके से यहाँ पे शो कर जाएगा। तो आपको इस तरीके से इस पे टैप कर लेना है। उसके बाद आपको अपना फिंगरप्रिंट या फिर पासवर्ड दे देना है। तो यहाँ से आप अपने गूगल अकाउंट के पासवर्ड को देख सकते हैं और यहाँ से आप इसे कॉपी कर सकते हैं। लेकिन अगर आपको आपके Google account ka password यहाँ नहीं मिले तो डोंट वरी गाइज, मैं आपको एक और ट्रिक बताने वाली हूँ जिससे आप अपने पासवर्ड को बहुत ही आसानी से पता कर सकते हैं। इसके लिए वीडियो को स्किप मत करना। तो अब हमें करना ये है कि यहाँ से बैक आ जाना है। बैक आने के बाद वापस से हमें फिर से अपने सेटिंग्स के होम पेज पे आ जाना है। यहाँ पे आने के बाद फिर से हमें गूगल पे क्लिक करना है। इस पे क्लिक करते ही दोबारा से हम उसी पेज पे वापस से आ जाएंगे। तो अब हमें करना ये है कि देख सकते हैं यहाँ पे हमें अपने जीमेल का ऑप्शन मिल रहा है, तो हमें इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ से आपको अपने गूगल अकाउंट के जीमेल को सिलेक्ट कर लेना है। फॉर एग्जांपल के लिए मैं यहाँ से अपने इस वाले जीमेल को ले लेती हूँ। तो अब हमें इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करते ही वापस से हम उसी पेज पे आ चुके हैं। तो देख सकते हैं यहाँ पे अब हमें एक ऑप्शन मिल रहा है मैनेज योर गूगल अकाउंट, तो हमें इस पर क्लिक करना है। यहाँ पे आने के बाद आपको इस तरीके से स्क्रॉल करके सिक्योरिटी वाले ऑप्शन पे आ जाना है। अब यहाँ पे हमें कुछ इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिल रहा है। तो हमें करना ये है कि सबसे नीचे आ जाना है स्क्रॉल करके। सबसे नीचे आने के बाद देख सकते हैं यहाँ पे हमें एक ऑप्शन मिल रहा है पासवर्ड मैनेजर, तो हमें इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद फिर से आपको चेक कर लेना है कि आपका पासवर्ड यहाँ पे सेव है या फिर नहीं। अगर है तो फिर से आपको अपना फिंगरप्रिंट या पासवर्ड दे के आप देख सकते हैं, यहाँ से अपने पासवर्ड को देख सकते हैं और यहाँ से आप कॉपी कर सकते हैं।
अगर यहाँ पे भी पासवर्ड नहीं मिले तो फिर क्या करें, तो यहाँ से हमें बैक आ जाना है। बैक आने के बाद हमें करना ये है कि हमें स्क्रॉल करके सबसे ऊपर आ जाना है। यहाँ पे आने के बाद देख सकते हैं हमें कुछ इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिल रहा है। तो देख सकते हैं यहाँ पे हमें एक ऑप्शन देखने को मिल रहा है पास की, तो हमें इस पर क्लिक करना है। यहाँ पे आने के बाद अब हमें कुछ इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिल रहा है। तो यहाँ से आप डायरेक्ट अपने नए पासवर्ड को बना सकते हैं विदाउट ओल्ड पासवर्ड। तो आपको अपना पुराना पासवर्ड पता है या फिर नहीं है, उससे हमें कोई मतलब नहीं है। अब हम डायरेक्ट अपने नए पासवर्ड को बनाएंगे। तो उसके लिए देख सकते हैं यहाँ पे हमें एक ऑप्शन मिल रहा है कंटिन्यू का, तो हमें इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करते ही आपको यहाँ से अपने फिंगरप्रिंट को दे देना है। अगर आपके फ़ोन में फिंगरप्रिंट नहीं है तो फिर पासवर्ड को दे देना है। अब हमें कुछ इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिल रहा है। तो देख सकते हैं यहाँ पे हमें एक ऑप्शन मिल रहा है यूज पास की, तो हमें इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ से हमें इसे डन कर लेना है। उसके बाद हमें यहाँ से करना ये है कि बैक आ जाना है। बैक आने के बाद देख सकते हैं नीचे की तरफ हमें एक ऑप्शन मिल रहा है पासवर्ड का, तो हमें इस पर क्लिक करना है। अब यहाँ पे हमें कुछ इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिल रहा है। तो देख सकते हैं यहाँ पे हमें एक ऑप्शन मिल रहा है न्यू पासवर्ड का और नीचे मिल रहा है कंफर्म न्यू पासवर्ड का। तो अब आपको यहाँ से अपने नए पासवर्ड को बना लेना है। ध्यान रहे नया जो पासवर्ड हो वो आठ कैरेक्टर का हो और एक स्ट्रॉन्ग पासवर्ड हो। तो यहाँ से हम अपने नए पासवर्ड को बना लेते हैं। तो देख सकते हैं यहाँ पे मैंने अपने पासवर्ड को एक बार डाल दिया है। अब उसी पासवर्ड को हमें दोबारा से यहाँ पे डाल देना है। तो अब यहाँ पे मैंने अपने पासवर्ड को डाल दिया है। अब हमें नीचे की तरफ एक ऑप्शन मिला है चेंज पासवर्ड, तो हमें इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद फिर से हमें चेंज पासवर्ड कर देना है। तो देख सकते हैं यहाँ पे ऊपर की तरफ हमारा जो पासवर्ड है वो चेंज हो चुका है। तो आप भी इस तरीके से बहुत ही आसानी से आप अपने गूगल अकाउंट के पासवर्ड को पता कर सकते हैं या फिर आप अपने गूगल अकाउंट के पासवर्ड को चेंज कर सकते हैं। सो I hope कि आपको ये छोटी सी जानकारी अच्छी लगी हो। अगर अच्छी लगी हो तो जाते जाते मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, लाइक भी करें और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। Thank you for watching my video.